My lovely viewers, Asalmoalakum. Welcome to my channel knowledge of everything. उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर व आफ़ियत से होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। आज मैं आपके साथ गुप्ता एम्पायर के फिफ्थ पार्ट को स्टार्ट करने वाली हूँ। व्यूअर्स, इससे पहले के वीडियोस को आपने अगर नहीं देखा है तो इसे पूरा ज़रूर देखिए। मैंने वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से देख सकते हैं ताकि आपको गुप्ता एम्पायर को समझने में किसी तरह की कोई दुश्वारी ना हो। गुप्ता एम्पायर के इस पार्ट में मैं आपको चाइनीज़ ट्रैवलर Fa-hein के बारे में बताऊंगी, जो चंद्रगुप्ता टू के वक्त में हिंदुस्तान आए थे। व्यूअर्स, ये वीडियो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है, लिहाजा इसे इन तक ज़रूर देखिए। तो चलिए हज़रात, बगैर किसी वक्त ज़ाया किए आज की अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। Fa-hein जो एक चाइनीज़ ट्रैवलर थे, ये चंद्रगुप्ता टू के वक्त में हिंदुस्तान आए थे। हिंदुस्तान आने के पीछे इनका मकसद यहाँ के बुद्धिस्ट चीज़ों को देखना और बुद्ध मज़हब की तालीम हासिल करना था। वो गंधारा को क्रॉस करके हिंदुस्तान पहुँचे थे और पाटलिपुत्र पहुँचने से पहले फिरोजपुर, मथुरा, कन्नौज, श्रावस्ती, कपिलवस्तु और राजगीर गए थे। वो हिंदुस्तान में दस साल तक रहे, मगर दस साल में ना सिर्फ इन्होंने बुद्ध मज़हब की तालीम हासिल की, बल्कि इन्होंने यहाँ के लोगों के बारे में मुशाहिदा किया और यहाँ के लोगों से मेल-जोल भी बनाए रखा। और फिर वो चार सौ ग्यारह ए डी में तम्रालिप्ता पोर्ट से अपने घर वापस चले गए। हिंदुस्तान में रहते हुए इन्होंने हिंदुस्तानियों का मुशाहिदा किया और इन्होंने यहाँ की सोसाइटी, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम और हिस्ट्री पर एक किताब भी लिखी, जिसको फोको किंग कहते हैं। इस किताब के ज़रिए हमें एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री की बहुत सारी जानकारी मिलती है। Fa-hein जब पाटलिपुत्र पहुँचे तब इन्होंने संस्कृत और बुद्ध मज़हब के स्कल्पचर को पढ़ने के खातिर थ्री इयर्स गुजारी और साथ ही साथ इन्होंने अपने किताब में पाटलिपुत्र के लोगों के बारे में भी बहुत कुछ लिखा। वो अपनी किताब में लिखते हैं कि पाटलिपुत्र के लोग काफ़ी अमीर थे और एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे और साथ ही साथ वो रिलीजन से भी काफ़ी जुड़े हुए थे। इसके अलावा Fa-hein अशोक के पैलेस, हॉल्स और वर्शिप की भी सैर की। जब वो इन तीनों जगहों की सैर कर रहे थे तब इनकी नज़र स्टोन वर्क पर पड़ा। स्टोन वर्क को देखकर वो काफ़ी हैरान हो गए। वो इन स्टोन वर्क को देखकर काफ़ी हैरान हुए और ये सोचने पर मजबूर हो गए कि इंसानी हाथ इतनी सुंदर डिज़ाइन बना सकती है। इसके अलावा वो कहते हैं कि पाटलिपुत्र में ट्रैवलर्स के लिए हाईवे पर रेस्ट हाउस भी बनाया गया था और साथ ही साथ यहाँ के लोगों को फूड और ड्रिंक फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती थी। इनसे किसी भी तरह की कोई भी चार्जेस फूड और ड्रिंक के लिए नहीं की जाती थी।
इन तमाम चीज़ों के अलावा पाटलिपुत्र में बहुत सारे चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन मौजूद थे। इनमें हॉस्पिटल भी शामिल था जो लोगों की देख रेख किया करते थे। इन हॉस्पिटल में मरीज़ों की देख रेख बगैर किसी कॉस्ट के की जाती थी। इन्हें किसी तरह की कोई भी फीस पे नहीं करना पड़ता था। अगर हम लोग मेगस्थनीज की किताब और Fa-hein की किताबों का मुताला करें तब हमें पता चलता है कि एंशिएंट इंडिया के लोग सिंपल लाइफ गुजारते थे। वो लोग काफ़ी ईमानदार होते थे और साथ ही साथ इनके अंदर इखलाक भी काफ़ी पाई जाती थी। वो लोग एक दूसरे की मदद करने को अपना फ़र्ज़ समझते थे और एक दूसरे के हर काम में साथ देते थे। मगर उस वक्त के लोग मीट और लिकर का इस्तेमाल नहीं किया करते थे। चंडाल को छोड़कर तमाम लोग वेजिटेरियन हुआ करते थे। चंडाल दरअसल एक कास्ट था। वो लोग अनटचेबल माने जाते थे और ये लोग शहर के बाहर रहा करते थे। यानी Fa-hein के अकाउंट से हमें ये पता चलता है कि उस टाइम में भी अनटचेबिलिटी हुआ करती थी। इसके बाद Fa-hein आगे गुप्ता एम्पायर के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में लिखते हैं। वो कहते हैं कि गुप्ता एम्पायर में जो ऑफिसर्स हुआ करते थे वो काफ़ी रिस्पॉन्सिबल हुआ करते थे। वो अपनी जिम्मेदारी पूरी पूरी तरीके से निभाते थे और साथ ही साथ लोगों को हाई टैक्स पे नहीं करना पड़ता था। टैक्स भी काफ़ी लो दिया जाता था। साथ ही साथ टैक्स को लेकर लोगों पर कोई भी जोर जबर नहीं की जाती थी। अलावा अज़े Fa-hein लिखते हैं कि गुप्ता एम्पायर की सबसे बड़ी खासियत ये थी कि इनके टाइम में कोई भी थीफ और डाकू नहीं हुआ करते थे। वो कहते थे कि गुप्ता एम्पायर के टाइम में लोग बेफिक्र हुआ करते थे। वो इस कदर चोर चकारी से बेफिक्र हुआ करते थे कि अपने दरवाजे को खुला छोड़कर सोया करते थे। इसके अलावा अगर कोई छोटी छोटी गलती करता तो उसे सख्त सज़ा नहीं दी जाती थी, मगर अगर कोई दोबारा गलती करते हुए पकड़ा जाता तो उसके राइट हैंड को पनिश के तौर पर काट दिया जाता था। इन्होंने गुप्ता एम्पायर के नेवल पावर के बारे में भी अपनी किताब में लिखा है। वो लिखते हैं कि गुप्ता मर्चेंट तम्रालिप्ती पोर्ट के शिप के ज़रिए सीलोन, मलय, चंपा, सुमात्रा, काबुल और जावा जाया करते थे। मर्चेंट की एक जगह से दूसरी जगह जाने की वजह से हिंदू रिलीजन, बुद्ध रिलीजन और इंडियन कल्चर बहुत सारे एरिया में फैल चुकी थी। Fa-hein ने अपनी किताब में गुप्ता एम्पायर के नेवल पावर और एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के अलावा इनके रिलीजन के बारे में भी लिखा है। वो कहते हैं कि गुप्ता एम्पायर चूँकि हिंदू थे इसलिए वहाँ की आवाम भी हिंदू मज़हब को फॉलो करने वाली थी, लेकिन दूसरे मज़हब के मानने वाले के साथ भी वैसे ही सलूक किया जाता था जैसे हिंदू मज़हब के मानने वालों के साथ किया जाता था। इस तरह हमें इनकी किताब से ये पता चलता है कि उस वक्त हिंदू और बुद्धिस्ट के दरमियान एक फ्रेंडली रिलेशनशिप कायम था।
Fa-hein कहते हैं कि गुप्ता एम्पायर के वक्त पे यहाँ पर बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज काफ़ी बनाई गई थी। तो my lovely viewers, आज का मैं अपना सेक्शन यहीं ख़त्म करती हूँ। आज के एक सेक्शन में मैंने आपको Fa-hien अकाउंट और Fa-hien अकाउंट के ज़रिए Gupta administrative system को बताने की कोशिश की है। मैं आपको अपने अगले वीडियो में गुप्ता एम्पायर के डाउनफॉल के बारे में और इनकी कॉजेज़ के बारे में डिस्कस करूँगी। तो नाजरीन, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए और हाँ, अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो इसे एक लाइक ज़रूर करिए। आपके एक लाइक से मेरे मोटिवेशन में काफ़ी इजाफा होता है। और हाँ नाजरीन, अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक ज़रूर से ज़रूर पहुँचे। मैं मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।